मैं हमेशा डांसर थी, कल्यू करने से पहले और भट साब और मोहित को असिस्ट करने से पहले मैंने, मैं शामक के साथ डांसर थी बच्पन में, मिरी ममी के डेद के बाद मिरी नानी ने मुझे शामक में डाला, जब शामक ने शुरुआत की थी, तो मैं उनके साथ टीचर बनी 16 साल की उमर में मैं बच्चों को सिखा रही थी उनके साथ ट्रावल कर रही थी कोई बुरी कंपनी में नहीं पड़ी इसलिए क्योंके मैं डांस कर रही थी तो डांस ने हमेशा मुझे बचाया है उसके बाद मैंने सालसा सीखा संदीप सोपार्कर के साथ बॉल्रूम सीखा और काफी डांस पॉम सीखे एरियल आर्ट्स मैं कर रही थी मलखम कर रही थी उद्यदेश पाड़ने के साथ लेकिन कुछ कमी सी महसूस होती थी कुछ ऐसा लगता था कि मैंने मुझे एक चैनल भी शिरू करना था डांस के उपर क्योंकि डांस ने हमेशा मुझे बचाया है जाए वो मेरी ममी की डेद के पाद या पापा की डेद के बाद या हर चीज के बाद और मैं बचपन से डिस्लेक से जैसे आपने तारे जमीन पर देखी होगी तो मैं तारे जमीन पर थी मुझे राइट हैंड और लेफ्ट हैंड के बीच में अभी भी इसलिए मैं रिंग्स पहनती हूँ कि राइट पता चले, लेफ्ट पता चले मैं अभी भी अपनी उंग्लियों पर गिंती हूँ तो डांस ने एक टीचर ने मेरी नानी को बोला था कि इस लड़की को डांस में जरूर डालना क्योंकि इसकी ओरियंटेशन राइट लेफ्ट सब ठीक हो जाएगा तो मैं फिर भी खालीपन महसूस करती थी और पपा की डेथ के बाद तो बहुत डिप्रेशन में डिप्रेशन में चली गई थी मुझे पता भी नहीं था कि मुझे डिप्रेशन है मतब सालों का जो बिंट अप डिप्रेशन था मम्मी की डेथ के बाद नानी की डेथ के बाद पपा की डेथ के बाद वो एक साथ अंदर जैसे चल रहा था हमें सिरफ भाग रही थी तो एक दिन मैं कम्प्लीटली ब्रेक डाउन हुई और नुजद खान जो है मैं उनकी बहुत शुक्र गुजार हूँ इमरान खान की ममी उन्होंने ये मुझे में देखा और उन्होंने का तुम्हें डॉक्टर के पास जाने की ज़रोत है क्योंकि वो कुद साइक्याट्रिस्ट है तो उन्होंने मुझे एक डॉक्टर अमित कुलकरनी साइक्याट्रिस्ट के पास भेजा और उन्होंने मुझे बताया कि पता है तुमने बच्पन से सब चीज़ें अंदर रखी है तो ये जैसे तुम निकाल नहीं रही हो तुम बॉडी में निकाल लेती हो डांस और एक्ससाइस करके लेकिन मेंटली तुम तुम वो आठ साल की लड़की ही हो जो बड़ी नहीं हुई इस बात का भी डिप्रेशन था के बॉलिवोड में जादा काम नहीं मिल रहा था तो उन्होंने मुझे ट्रीट किया थेरेपी दी और उसी दोरान में दुबाई गई थी पता नहीं कोई हॉलिडे के लिए एरियल आर्ट्स लॉन करने के लिए एरियल सिल्क और उस दिन पता नहीं है आप भगवान की देन बोलो या क्या हो बोलो तो एरियल टीचर नहीं आई और एक पोल टीचर अंदर आ गई तो उन्होंने का मैं आपको पोल सिखाऊंगे तो मैंने का ठीक है मैंने तो कभी किया नहीं है तो उन्होंने पोल क्लास मुझे दी और उसके बाद मुझे ऐसा लगा जिसे मुझे मेरा मकसद, जिंदगी का मकसद मिल गया है, क्योंकि पोल में मेरा transformation हुआ, from a girl to a woman, pole dancing मुझे पता है क्योंकि strip bars और ये सब के वज़े से बहुत बदनाम है, लेकिन actually women के लिए और सब के लिए, अगर आप याद रखो, हम जब इतियास में, और when we were cavemen, when we were monkeys, हम लोग climb करते थे, तो climbing एक बहुत important activity है, पोल पे dance करना, पोल अभी एक sport है, Olympics में, तो सिर्फ tricks नहीं होते, मतलब tricks होते हैं, लेकिन उसमें dance भी होता है, क्योंकि mind and body coordination होता है, जो I feel, इसलिए मैं बच्चों की class भी शुरू कर रही हूँ, mind and body coordination होता है, dyslexia, arthritis, osteoporosis, हर चीज़ के लिए, पोल is the solution, thyroid, PCOD, मुझे खुद thyroid है, PCOD था, जो चला गया, पोल के वज़े से, मैं अपने पोल को अपना त्रिशूल मानती हूँ, और मैं चाहती हूँ कि इंडिया में ये पोल revolution, औरतों के लिए, मैं चाहे कल हूँ या ना हूँ, हर लड़की पोल करे, क्योंकि उसमें इतनी fitness है, और इतनी, इतना empowerment है, and it is so, it makes you feel so good, so strong, और पोल में योगा है, जब मैंने अब रॉड ट्रेनिंग की, मैंने देखा, यार ये तो योगा कर रहे हैं, ये तो हमारा है, और तो मैं अपने warm-ups योगा के रखती हूँ, और तीन महिने में मेरे पास 16 सार की लड़की आती हैं, और 60 सार की ओरते भी आती हैं, तीन महिने में वो अपने head stand कर सकती है, shoulder stand कर सकती है, pole climb कर सकती है, और वो खुद इतनी बदलती हैं, तो मेरा pole star जो school है, pole star India का मकसद यही है, if I can, you can, और I just feel only empowered women empower women, मतलब अगर आप एक strong शक्सियत हो, आप एक strong woman हो, आप एक दूसरी औरत को, मेरा दिन में यही मकसद रहता है, कि pole के जरिये, मैं एक औरत को थोड़ी strength दूँ, एक औरत को एक दिन में, अगर उसे वो खुशी महसूस होती है, और वो femininity महसूस होती है, और क्यों ना हम sexy बने, क्यों ना हम अच्छे दिखे, हम यह कहते हैं ना कि नहीं यह हम आद्मियों से आगे हैं, and we are equal to men, नहीं, हम आगे नहीं हैं, हमें औरत बनके रहना जरूरी हैं, क्यों यह thyroid, testosterone, PCOD, क्यों बीमारिया आरी है, पहले हमारी नानी दादी को तो यह बीमारिया नहीं थी, यह सब आज क्यों आ रहा है, क्योंकि औरते, औरतों की तरह बिहेव नहीं कर रही, हमें औरत बनना जरूरी है, and we are the land of the कामा सूत्रा, तो क्यों ना हम वो देवी energy जो है, वो जो family है, वो जो दुरगा है, या वो जो भी है, उसे अंदर से हम उसको हम भार लेके आएं, और बहुत जरूरी है कि हम औरते ही रहे, और be sexy, be beautiful, मैं तो अपने students को बोलती हूँ, कि जब आपको कुछ नहीं होता ना दिन में lipstick लगा के बैठ जाओ, कुछ बत करो, feel beautiful, रोज उठो, आइने में देखो, एक हार्ट बनाओ, मैं तो अपने आइने में एक हार्ट बनाती हूँ, red lipstick के साथ, और मैं उसमें देख के बोलती हूँ, smiley, you're beautiful, और मेरा पोल, सची मेरा अत्रिशूल है, क्योंकि जब मैं उस पे, मेरा best friend है, मुझे किसी की ज़रूत नहीं है, ना कोई friends, ना कोई family, मैं सिर्फ अपने पोल के साथ इतनी खुश होती हूँ, exercise करके, dance करके, so I feel this is the need of the hour for Indian women, और ये हमारे culture में रहा है, मलखम हमारा था, पेश्वाज ने जासी, रानी की जासी मलखम करती थी, हाँ, मलखम था wrestling के लिए, मलखम, कलरी पाईतू, ये सब थे हमारे arts जो ब्रिटिश के rule में दब गए, लेकिन मलखम भी पोल ही तो है, तो हमारी history में रहा है, हाँ, एक time पे कथक भी बदनाम था, एक time पे belly dancing भी बदनाम थी, पोल बदनाम था, लेकिन अभी sport बन गया है, कथक मोगल राज में बदनाम था, belly dancing बदनाम हुई, बट एक्चली इस दान्स फर दो गॉड़ेस, जो लड़कियां belly dancing करती है, वो naturally conceive कर सकती है, पोल dancing भी जो लड़कियां करती है, वो thyroid, PCOD और बहुत, जो women related problems है, वो fight कर सकती है, मैंने खुद किया है, और natural delivery कर सकती है, so I think it is very important आपके core को strong करता है, आपके mind को strong करता है, आपको happy beautiful feel करवाता है, so इसलिए मेरा change हुआ, change over हुआ, और मैं बहुत semi सी, बहुत डरी वी, बहुत protected family में थी, कल्यूग में जिस रूप में आपने मुझे देखा, मैं वैसी ही थी, तो industry के धक्के, मैंने बहुत सहा है, उस से निकल के ये रूप धारण करना, मैं सिरफ pole dancing और अपने pole fitness और pole star को ये credit दे सकती है, वो कौन सा दोर आया जब आपको लगा कि मैं आप लिए पड़े हैं, कौन सा वक्ता है आपके लागा बहुत वक्ता है बहुत वक्ता है बहुत वक्ता है जब मेरे डायड की death week 2010 में, जब काम नहीं मिल रहा था, अच्छा काम नहीं मिल रहा था कल्युक जैसा काम नहीं मिल रहा था 2007 में, जब मेरी नानी की death week 2012 में एक दौरान ऐसा भी लगा मतलब मोहित आगे बढ़ रहा था, इमरान आगे बढ़ रहा था, मेरी family में सब आगे बढ़ रहे थे लेकिन मैं फसी भी थी, मैं अकेली थी और मुझे तब realize हुआ कि मुझे खुद की शक्सियत बनानी पड़ेगी, मुझे खुद अपने पेरों पे खड़ा करना होगा, मैं किसी के लिए इंतजार नहीं कर सकती कि मुएत मेरे ले एक फिल्म लिखेगा, या इमरान मुझे लॉंच करेगा, या भद साब कुछ और करेंगे, मैं ठग गई थी वेट करते-करते, और तब उस दौरान depression से निकल मुझे मेरा पोल मिला. सब फैमिली से नहीं आए है, सुभाज गाई, बहुत लोग इंडस्ट्री में, आपको पता, टाइमिंग, लख, जैसे ये मेरा टाइमिंग था, पोल में revolution करने का, ये मेरी जौनी थी, आपको अपनी जौनी डूननी है, अगर फिल्म इंडस्री में नहीं हो रहा है, तो फिल्म पोल पहले आता है, उसके बाद फिल्म, उसके बाद थियर्टर, और एक दिन मैं खुद का एक म्यूजिकल लाँच करना चाहती हूँ, पोल और एरियल के साथ, जो बहुत जल्द होगा, और मैं खुद का स्टूडियो खोलना चाहती हूँ, तो आपको अपनी स्ट्र हैं, इसके बाद चाहती है, बहुत प्रॉल्म मेरे पास बहुत ऐसे स्टूड़न्स आते हैं, जो बोलता है के मैं मॉरिंग बॉक के लिए जा रही हूँ, मेरे हस्बंड को मैंने बोला है, मैं Niet बो के लिए जा रही हूँ लेकिन मैं आपका क्लास और टाइम पर हाते हैं और क्लास करके जाते हैं पैसे दे देते हैं लेकिन वो कहते प्लीज मेरा विडियो आउट मत करना मैंने का पागल अपना विडियो आउट करके अपने हस्बन को दिखाओ वो और तुमारे बीचे पागल पड़ेगा किसी और के साथ नहीं चाहेगा और ये क्यों एक धबा पड़ गया च क्योंकि पोल आया था सिट्रिप बास helping लेकिन एक जिन से मैने सीख का बॉबी उनका नाम है उनका एक स्कूल सिंगपोर में है मैं जाना चाहतीज Marx की चाहती हो और मैं जाना चाहती या एक बॉबी से सीखने के लिए बॉबी पहली एक dancer थी, जो उन्हें pole को strip buzz से निकाल के competition में डाला, तो जब उन्होंने competition में डाला, उन्होंने pole से पूरा अपना जैसे जो dance था, वो निकाल दिया, उसने सिरफ tricks रखे, जैसे हम tumble कर रहे हैं या कुछ कर रहे हैं, लेकिन फिर उसकी और अभी pole sport ने नया rule निक कि आपको dance भी करना पड़ेगा, आपको tricks भी करने पड़ेंगे, आपको flow work भी करना पड़ेगा, chair भी करना पड़ेगा, तब ही आप clear कर सकते हो, तो इसका मतलब हर चीज, dance बोलो या पोल में flow work होता है, tricks होते हैं, क्योंकि अगर आप सिर्फ tricks करो तो आप circus में भरती हो जाओ, उसमें art क्या है, tricks तो मैं आपको कल सिखा सकती है, लेकिन उसको dance के साथ डालना, वो बहुत जरूरी है, तो I think हमें इसे positively pole fitness कहना चाहिए, और जरूर इंडिया में, I am so sure, इंडिया में ये आगे बढ़ेगा, और लड़कियां बहुत जल्दी, मेरे students ही अपने videos निकालेंग वो अपने खुद के, मतलब, boldly कहींगी, मेरी sister-in-law थी, कल में गई थी, अपनी मासी के घर पे, और मेरी sister-in-law मेरी मासी को कह रही थी, मतलब, उनकी तो वो, क्या हुई, क्या बोलते है, उनकी वो बहु हुई, तो वो मेरे साथ pole dancing कर रही है, और उसने सीधा अपनी mother-in-law म मेरी मासी को कह दिया के, मुझे अपने, ममी मुझे अपने रूम में पोल डालना है, तो मेरी मासी कह रही थी, क्या रभश, तुमको रूम में क्यों पोल डालना है, बोले, उनकी डालना है मुझे, तो मैंने का, मैंने का, मासी, यह है मेरा revolution, जब हर घर में लड़की पोल ड उन्होंने पोल फिटनिस की नहीं है, मैं चाहती हूँ कि मैं इसलिए पोल को लेके विलिजिस में जाना चाहती हूँ, बॉम्बे से बाहर सूरत, एहमदबाद, इन फैक मुझे कॉल आते हैं सूरत, एहमदबाद, पूने से, कि आप यहां पे पोल स्कूल खोलो, भाहर और लो जाके वो स्ट्रॉंग फील करें, और उनको लगे के भाई, यह तो हम कर सकते हैं, और वहां की महिला है, विलिजिस में तो और बेटर करेंगी, मैंने अपनी लड़की पलवी, जो मेरे ले काम करती है, वो बैंगलोर के चोटे गाउं से है, तेलगू है, मैंने उसको अपने नाइट पे, मेरी जो बर्लेस्क नाइटी, मैंने उसको डांस करवाया, तो उसने तो अपना मंगल सूतर, अपना सिंदूर साब डाल के उसने डांस किया, मैं आपको उसका वीडियो भी भेज सकती हूं, और वो आज एक नई लड़की है, आज सलवार कमी से जादा, मतलब पेहनती है, और पुझा पार्ट भी करती है, अपने हस्बंट से भी प्यार करती है, अपने बच्चे भी समालती है, मेरा ग़र भी समालती है, और मुझे आकाली बोल रही थी वह, कर मैडम आप मुझे और कभ सिखाओगे, मैंने का दुबए से वापस आके तेर को पर तो जिम में जो आप 50,000 भड़ते हो वो मुझे दे दो क्योंकि आप खुद का बॉड़ी वेट उठाते हो तो पोल डांसिंग में आपको योगा जरूरी है मैं योगा करती हूँ काडियो वैस्कुलर या रनिंग या वाकिंग जिस दिन आप पोल करते हो उस दिन कुछ मत करो प्रोटीन जादा खाऊ मैं खाती हूँ पनीर या चिकेन या जो भी आप अगर वेजटेरियन हो तो तोफू और बस दूसरे दिनों पे आप वाकिंग रनिंग करो योगा करो मैं वही करती हूँ और डांस करो, मस्त रो, खुश रो, बस, खुश ही बहुत ज़रूरी है पोल के बाद कमाल की नींद आती है इसके अराव में हम दुबर ही जा रहे हैं तो आप अपने वाले हैं किस तरह का होने वाले हैं पता नहीं, मैं बहुत, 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 बहुत excited हूँ मेरी favorite teacher, जिनका नाम है Mary on Cramp, वो मुझे follow भी कर रही है तो मैं बहुत, इंस्टाग्राम पे पोस्ट करने से पहले मैं तो डर जाती हूँ और के वो मुझे follow कर रही है और वो जैसे पोल की Amitah Bachchan है और वो था होने वाली है और उसके इलावब बहुत भड़ी टीचर्स होने वाली है और उनको बिलीव ही नहीं हो रहा कि Andia में पोल है तो मैं चाहती हुए में उन टीचर्स को यहां लेकर आऊ उनको लगता है India में साप हैं, बेल है और कैमल है लेकिन पोल नहीं है तो मैं वो बिलीव नहीं कर रही है कि पोल मैंने शुरू किया है पोल स्टार यहां पर और मैं बिलीव नहीं कर रही हूँ कि मैं उनसे मिल सुकती हूँ और मैं फिंगर्स क्रोस्ट है मेरे कि मैं उनको यहां ले आ सको तो वो जब मुझमें बिलीव करेंगी और ये जब अवेरनेस फेलेगी तो मैं उनको यहां लाँ सकूगी इसके लब माई जैसे मालूम बढ़ रहे है कि आप अलम्टीक विश्ट पारिशिपेट करने वाले है मुझे करना आ है बहुत करना है मुझे करना है बहुत लगे है कि काफे डिफिकल्ट होता है बहुत दिफिकल्ट होता है लेकिन माइन यू जो जो ओलम्पिक्स जीती है लेडीज वो 50, 60, 70 तो मुझे मेरे बास वक्त है हो सकता है at the age of 50 या 60 मैं पोल स्पोर्ट जीतू या कहीं आ जाओ बट यह मुझे करना है अपने लिए इससे कुछ होगा नहीं मतलब जीत गई तो जीत गई नहीं जीती तो at least मैंने एंट्री की मतलि अजिक मैंने खवा होगा नहीं होगा नहीं होगा है प्रोड़ दे बाद दोड़ार्दान आप जा प्रोड़ाब आपकी नहीं जात पोर दोरी प्रोड़ाब दोरा जात प्रोड़ाऱ् दोरा बाद झालान आपकीश्स बाहर बाहर आप झाल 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 खेड़ sound रचाव चून हे भजसाद टान के भान देड़ प्लाब अधसी बता। झाल झाल